दिखने में तो अच्छे खासे लगते हो और शकल से तो इंटेलिजेंट भी लगते हो लेकिन ये क्या कीडे मकोडे मतलब इतनी गंधी हैंड राइटिंग ओहो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है सुच्छी में यार मतलब इतना दुख होता है न अंदर से जब कोई राइटि ऐसे रेती है धांगी हैंड विचा के वा बुरा हो जयाता है दिखिए इस केस में ना तो भगوقान चाहता होता क्यूंकि इसे केस में भगवान आपका कुछ Leistat कि इस केस में भगवान आपका कुछ नहीं कर सकता इक क्या कर ना component कर ना चाहिई कॉन कॉन से टिप्स हैं आज के इस वीडियो में आपको पता चलेंगे लिखावट की अगर बात करें तो अगर यह अच्छी नहीं होगी तो लोग समझ नहीं पाएंगे कि आखिर आपने लिखा क्या है जिसके कारण एक्जाम में अच्छा स्कोर आप नहीं कर पाते अगर आप एक स्टूडेंट है तो यह ब अच्छा लिखने की प्रैक्टिस कीजिए जितना आप बहतर लिखने की कोशिश करेंगे उतनी जल्दी ही आपकी लेखर में सुधार होगा आप अपनी राइटिंग सुधारने के लिए मैगजिंस और बुक्स की मदद ले सकते हैं अब मैगजिंस और बुक्स से किसी भी ट पहचानना है जी हाँ अगर वर्ड के बीच में स्पेस नहीं हो तो उसे समझने में काफी मुश्किल हो जाती है तो जब भी आपका कोई वर्ड पूरा हो जाए उसके बाद थोड़ा स्पेस दे करके अगला शब्द लिखे हमेशा स्पेस का ध्यान रखे मेरे कहने का मतलब यह नहीं है कि जादा स्पेस होना चाहिए लिकिन कम भी नहीं होना चाहिए मतलब मीडियम स्पेस रखे एकदम बैलेंस करके तीस्ते नंबर पर है जादा तेज ना लिखे बहुत से लोगों को ना एकदम खटकट करके तेजी से लिखने की आदत होती है तेजी से लिखने से आ काफी जाता होते हैं लेकिन अच्छी बात यह है कि अगर आप जल्दी लिखना चाहते हैं तो उसकी प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए तो इससे गलतियां होने के चांसस भी कम होंगे और जो आप कहना चाहते हैं इग्जैक्ली आप वही लिखेंगे चौथे नमबर पर है पैन और पैंसिल को अच्छी तरह से पकड़े अगर आपको ठीक से पैन या पैंसिल पकड़ना नहीं आता है तो आपकी राइटिंग कभी नहीं सुधर सकती बहुत स से पकड़े ना जादा उपर से और ना जादा नीचे से और आप हर एंगल से पकड़ कर लिखने की कोशिश कीजिए आई दिंग आपको बेटर आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से सही राइटिंग आ रही है और किस तरीके से पैंसिल को पकड़ना चाहिए एक बात का औ बहुत छोटा लिखते हैं तो कोई बहुत बढ़ा अगर आप छोटा लिखते हैं तो पढ़ने वाले को सही से दिखाई नहीं देगा और बढ़ा लिखते हैं तो पढ़ने वाले को ठीक से समझ नहीं आएगा तो दोस्तों हमारे कहने का सीधा मतलब यह हैं कि अपने वर्ड्स को हमेशा मीडियम साइज में लिखे इसे ना जादा छोटा होने दे और ना जादा बड़ा और इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं बागी दोस्तों की कॉपीज को देख करके तो बस इन छोटी छोटी टिप्स को फॉलो करना शुरू कीजिए और आपकी हैं राइटिंग में सुधार जरूर आएगा और इसी के साथ ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताएगे